हाँ जी, क्या हाल है? तुझसे नाराज नहीं जिंदगी हैरान हूँ। अरे यार ये वो क्यों नहीं हो रहा? मैं शेयर कर रहा हूँ लेकिन अच्छे से हो नहीं रहा शेयर ये। तुझसे नाराज नहीं जिंदगी। चलो जी, तो कैसे हैं आप लोग? मैं जल्दी से एक बार इसको शेयर कर दूँ, वैसे बहुत अच्छे से तो शेयर हो नहीं रहा बिकॉज ये लिंक नहीं आ रही इसकी, लेकिन चलो कोई बात नहीं, एक बार मैं जल्दी से फटाफट सबको शेयर कर दे रहा हूँ। आई मीन फोटो नहीं आ रही, लिंक तो आ रहा है। GK with Sumit sir, N D A, N D, N D. आप लोग भी शेयर कर दो एक बार जरा सेशन को। तुझसे नाराज नहीं जिंदगी। भाई बहुत सारे ग्रुप्स है ना, इसलिए शेयर करने में थोड़ा सा समय लगता है। चलो जी जी गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग स्वस्थ हैं। इसी एक उम्मीद के साथ चलिए let's start the session. Timing change कर दो सर। क्यों यार? देखो मेरी टाइमिंग्स का बहुत ज़्यादा इशू रहेगा। I am so sorry about that. Good morning, good morning.
इंडिया दोनों मैच हार गई। सिद्धांत, मैं एकदम बेहतरीन। मन की बात सुना दो। <laughs> मन की बात के फायदे कोई नहीं होते हैं। मन की बात is one way conversation. मन की बात is one way conversation. मेरे किसान भाई सर्दी में मर रहे हैं, क्या करेंगे मन की बात सुन के। हाँ जी, चलें फिर शुरू किया जाए। अरे ऑफिसर्स, हाउस द जोश, फटाफट बेटा। अरे मारा छोरा के ऋतिक रोशन तक कम है के, बताओ तुम। चश्मा वश्मा लगा लूं थोड़ा सा, पढ़ने पढ़ाने वाला बंदा लग जाऊं। Good morning, good morning. NDA को स्टार्ट हो रहा है, बस थोड़ा सा टाइम तो दिसंबर आ गया कल से। Will start very soon, will start start. छह बजे यार, छह बजे बहुत नहीं, बहुत ज़्यादा जल्दी हो जाएगा। मैं किस टाइम सुबह उठूंगा? हाँ हाँ बताऊंगा बताऊंगा बताऊंगा, हाँ, एकदम हाई। चलिए फिर फटाफट जल्दी से पांच क्वेश्चंस करते हैं, फिर कुछ बेहतरीन बातें आप सबके साथ डिस्कस करने के लिए, जैसे कि वन नेशन वन इलेक्शन वाला जो सीन था जो रह गया था पिछली क्लास में, will discuss that. Sir एक टाइम पर कोई पर्सन टू कंट्रीज का सिटीजनशिप ले सकता है। I will explain that Ankit Yadav, I will explain that. In special cases it can be, in general cases it can't be possible. तो चलिए फटाफट ऑफिसर्स इन पांच क्वेश्चंस का आंसर दो जल्दी से, ये होमवर्क थे आपके। Name the first South Asian country जो 2022 में वुमेन्स एशिया कप होस्ट करने वाला है। वुमेन्स एशिया कप होस्ट करने वाला, फटाफट फटाफट जल्दी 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 जल्दी। बिल्कुल Utkarsh Mishra, you should you should you should, बहुत ही बेहतरीन। Correct answer is, correct answer is NDA. आज ये मेरे शर्ट को थोड़ा सा ये झिलमिला रही है मेरी शर्ट, उसका रीजन इज कि ग्रीन ग्रीन हो गया ना सारा मामला, मैं भी ग्रीन, पीछे पर्दा भी green. Very good very good, बहुत ही बेहतरीन। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, जैकेट पहने हूं क्या, क्या हो रहा है ये, चलो क्यों नहीं रहा है ये। हाँ जी, लार्जेस्ट ई वेस्ट कौन सी कंट्री प्रोड्यूस करती है? लार्जेस्ट ई वेस्ट कौन सी कंट्री प्रोड्यूस करती है? फटाफट फटाफट एक काम करना, इसमें ना सेकंड और थर्ड के नाम भी बता देना। मैं एक बार जल्दी से ना वो रहने दूं? सही है, रहने दो, चलो रहने देते हैं। नहीं इसमें चमकीला चमकीला लग रहा हूँ, रुक जाओ एक सेकंड दो, मैं जल्दी से वो पहन के आता हूँ। हाँ जी, हाँ जी, अब लग रहा हूँ स्टड। चलो हाँ, तो जी सबसे ज्यादा ई वेस्ट प्रोड्यूस करने वाला country is China, second number पे यूएसए, थर्ड पे है हम, थर्ड पे है हम। आ भी जा सनम, क्या कह रहे हो ओमकार, आ भी जा सनम, यूं ना कर सितम। नाफ्टा 2.0 ट्रेड डील है कौन कौन सी कंट्री के बीच में? नाफ्टा 2.0 ट्रेड डील है कौन कौन सी, कौन कौन सी कंट्री के बीच में? जल्दी बताओ फटाफट फटाफट। देखो जिसको फुल फॉर्म पता है नाफ्टा भी कर देगा। North America free trade agreement, जिसको फुल फॉर्म पता है खत्म उसके लिए answer. Answer is 4 because US, Mexico, Canada, they are the major North American countries. इन तीनों ने मिलकर डील कराया कि भाई हम सब फ्री ट्रेड रखेंगे। M M is associated with which country? देखो है क्या ना, जो मार्स का लार्जेस्ट मून है, मार्स के लार्जेस्ट सैटेलाइट है फेबोस, उसकी, अ, क्या नाम है फोटो कौन सी कंट्री ने खींची भाई? This has been done by, this has been done by, yes Shivam Tavaskar, you can. ISRO, India ISRO, very good very good very good. चलो जी, चार ही क्वेश्चन थे आज। अब जल्दी से इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं। पहले इस कॉन्सेप्ट को समझेंगे, फिर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से क्या चीजें इंपॉर्टेंट है फिर उसको समझेंगे, ठीक है जी। ओहो Saket, thank you so much. चलिए जी, बेहतरीन समझते हैं। जय हिंद, जय हिंद सबको, जय हिंद। भाई साहब पूरा कॉन्सेप्ट को ध्यान से सुनना कि है क्या। वन नेशन वन इलेक्शन एक ऐसा मुद्दा रहा है जो हमारे प्रिय प्राइम मिनिस्टर जी का बहुत फेवरेट रहा है। बार बार पे बार बार जब भी मौका मिलता है इस मुद्दे को वो फेवर करते रहे हैं। दोबारा ये किया फेवर तो न्यूज़ में आया। तो आज मैं आपको समझाता हूँ कि exactly one nation one election है क्या। मैं दोनों व्यूज़ रखूंगा, जो गवर्नमेंट का व्यूज़ है यानी जो मोदी जी का व्यूज़ है इसको लेके, और जो इसके अगेंस्ट है, दोनों के व्यूज़ रखूंगा। समझने की कोशिश करना कि क्या चीज़ सही है क्या गलत है।
समझने की कोशिश करना। देखो जी, आपने पहली बात तो सिंस आप ट्वेल्थ में हो, मुझे तो इतनी नॉलेज नहीं थी ट्वेल्थ के टाइम पे। आई होप जो बच्चा मुझसे इतने टाइम से पढ़ रहा है उसको नॉलेज हो चुकी होगी कि हम मेजरली दो टाइप के इलेक्शंस में वोट करते हैं। मेजरली पंचायत वंचायत को छोड़ दो, एक तो हम अपने स्टेट के लिए सीएम चुनते हैं जो कि एमएलएज के इलेक्शन होते हैं, जिसको, जिससे जो बंदा इलेक्ट होता है उसको विधायक, जिसको नॉर्मली सुना होगा ना विधायक। एक हम वोट करते हैं पीएम के लिए, जिसमें हमने 2019 में मोदी जी को चुना है। बात समझ रहे हो? तो जो पीएम वाले इलेक्शन है उनको बोलते हैं जनरल इलेक्शन या फिर लोकसभा इलेक्शन, लोकसभा सीट्स के लिए वो इलेक्शन होते हैं, ठीक है जी। उसमें हम वोट करते हैं, एक कैटेगरी खत्म। दूसरी कैटेगरी जिसमें हम स्टेट, स्टेट में वोट करते हैं कि हमारे स्टेट का सीएम कौन होगा, ठीक है, मतलब बेसिकली कौन सी पॉलिटिकल पार्टी जीत के अपना कैंडिडेट सीएम बनाएगी, ठीक है। ये होगी दो टाइप की। इसके अलावा हम पंचायती इलेक्शन में वोट करते हैं और भी छोटे मोटे बहुत सारे इलेक्शंस होते रहते हैं जिसमें हम लोग वोट करते हैं। मेजरली दो इलेक्शंस दो टाइप के। तीसरा अगर मेजर समझो तो पंचायती या फिर नगर पालिका म्यूनिसिपैलिटी के चुनाव, इनमें हम वोट करते हैं। हुआ क्या, 2019 में हमने इसकी वोट करी, 2020 में मान लो कि दिल्ली में इलेक्शन थे, हमने उसमें वोट करा, उसके बाद म्यूनिसिपैलिटी क्या की उसमें वोट करा। होता क्या है, जब इतने ज़्यादा इलेक्शंस होते हैं, लगातार इलेक्शन होते रहते हैं, अब, अब भाई पॉलिटिकल पार्टी के इलेक्शन जीतने हैं तो उनका फोकस इलेक्शंस पे ज़्यादा रहता है, काम पे कम रहता है। जब जैसे आपने देखा भी होगा मोदी जी कितनी ज़्यादा विजिट करते रहते हैं, जहां भी इलेक्शन होंगे वहां पर उन, वहां उनकी विजिट्स होती हैं। तो अल्टीमेटली क्या हो रहा है, अल्टीमेटली ये हो रहा है कि जो फोकस्ड काम होना चाहिए उससे हटके बंदा कुछ और कर रहा है। और इसके अलावा कितनी ज़्यादा फोर्सेस लगती है, बहुत सारे टीचर्स लगते हैं, सी I S F लग, सी I F लगती है, सी आर पी एफ लगती है, ताकि इलेक्शन ठीक ढंग से कंडक्ट हो सके। अब इसका सॉल्यूशन मोदी जी कह रहे हैं, देखो हम इतनी एनर्जी और इतना टाइम वेस्ट करते हैं, इसके बजाय क्या करते हैं ना, वन नेशन वन इलेक्शन कर दो। इसका मतलब क्या है, आप जाओ वोट डालने, किस किस ने वोट डाली अभी तक, किस किस ने वोट डाली है, जिसने वोट डाली होगी आप जाओ, आप देखते हो कि जाते हैं और एक मशीन रखी होती है, उसमें आप बटन दबाते हैं, बाहर आ जाते हैं, वोट डल जाती है। ये कह रहे हैं ऐसा कुछ सिस्टम कर देते हैं कि आप जैसे ही वोट डालने जाओ, पहले उस पर जाओ, वहां पे लिखा हुआ है कि भाई साहब ये वाली इसमें जो आप वोट डालोगे वो वोट काउंट की जाएगी किसके लिए, वो, वो वोट काउंट की जाएगी पीएम के लिए, पीएम वाले इलेक्शन में आप डाल रहे हो। वहां से निकल के दूसरे बूथ में जाओ, उसमें जी जो इस, इसमें जो वोट डालोगे यहाँ से अपने स्टेट का सीएम इलेक्ट करोगे। और तीसरे में जाओ, उसमें जो आप डालोगे वहां पे अपने पंचायत मतलब जो भी अपना सरपंच इलेक्ट करोगे। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? ऐसा कुछ करने की कोशिश की जा रही है। This is known as one nation one election. एक बार में एक इलेक्शन, उसमें हर टाइप की वोट और मामला खत्म। कैसा लग रहा है आइडिया?
ठीक है जी, क्या हो गया भाई, सब सही है ना? चाचा हमारे विधायक है। चलो जी ठीक है जी, फिलहाल तो अच्छा लग रहा है। समझ में आ गया ना कि एक बार गए सारे इलेक्शंस के लिए वोट डाल दिया। अच्छा जी, अब मैं इसके कुछ नुकसान बताता हूँ। अच्छा फायदे, फायदे, फायदे तो बहुत है। फायदे क्या है कि आपके रिसोर्सेज बच गए, आपके जो इतनी सारी फोर्सेज आपने लगा रखी थी वो बच गए, सरकार का खर्चा बच गया, इसके अलावा जो हर वक्त बंदा कैंपेन मोड में रहता है वो बच गया, फोकस तरीके से काम किया जा सकता है। मतलब वही ना, बंदा जब दोबारा इलेक्शन होने हैं उस टाइम पे एक्टिवेट होगा, उससे पहले चार साल तो काम ही करेंगे, है ना। ये सारे इसके फायदे हैं। नुकसान बताता हूँ, थोड़ा सा दिमाग से सोचना प्लीज, थोड़ा सा दिमाग से सोचना। बहुत ही स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी आज के टाइम पे नरेंद्र मोदी जी, इसमें कोई कोई दोहराई नहीं है। इन्फ्लुएंस, स्टेट्स में भी उनका इन्फ्लुएंस। क्या हमारी जनता इतनी एजुकेटेड है कि वो एक बार उस इलेक्शन में मतलब वोट डालने जाए और इस चीज को ढंग से फर्क कर पाए कि ये मैं कर रहा हूं स्टेट के लिए, ये मैं कर रहा हूं सेंटर के लिए। अरे हमें ही नहीं पता था, मुझे कुछ साल पहले तक नहीं पता जब तक मैंने चीजें पढ़ी नहीं थी। मतलब हमारी जनता उतनी एजुकेटेड ही नहीं है कि वो फर्क कर पाए कि ये मैं स्टेट के लिए इलेक्ट कर रहा हूं बंदे को, ये मैं सेंटर के लिए इलेक्ट कर रहा हूं। भाई साहब अगर Modi being a strong personality होगा क्या, हर कोई मोदी जी के नाम पे वोट डाल देगा, इधर भी इधर भी इधर भी। लेकिन अल्टीमेटली मोदी जी तो सिर्फ सेंटर में है, स्टेट में कुछ और है। तो यहां पे बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस हो सकता है किसी एक बंदे की पर्सनैलिटी की वजह से। That is why Modi ji ये चीज चाहते हैं, because अगर ये चीज हो गई तो लगभग हर स्टेट में बीजेपी गवर्नमेंट आ जाएगी, जो आज सिचुएशन नहीं है। आज बीजेपी गवर्नमेंट बहुत स्टेट्स में हार रही है, आप देख रहे हो। उसका रीजन यही है कि लोग इस बात को समझ रहे हैं कि सेंटर का मुद्दा अलग है, स्टेट का मुद्दा अलग है। बेस्ट कॉम्बो आज के टाइम पे लोगों को एटलीस्ट जैसे दिल्ली में देख लो, दिल्ली में एक बहुत ही कॉमन सी वो थी, जब लोकसभा के इलेक्शन हुए तो भाई साहब लोगों की एक ही आवाज आवाज थी, हर हर मोदी घर घर मोदी। और वही हुआ भी, दिल्ली में सात लोकसभा सीट्स में सात के सात मोदी जी को गई। मेरी बात समझ पा रहे हो? वहीं पे कुछ टाइम बाद इलेक्शन हुआ दिल्ली के स्टेट का, दिल्ली में टोटल 70 एमएलए की सीट थी, 70 में से 62 आपने जीती। तो लोग इस मॉडल को समझते हैं कि स्टेट के लिए ये बंदा ठीक है, सेंटर के लिए ये बंदा ठीक है। अगर ये इलेक्शन सब एक साथ हो गए तो स्टेट सेंटर वाला फर्क खत्म हो जाएगा। पहला पॉइंट।
रीजनल पार्टी खत्म हो जाएंगी, रीजनल पार्टी का सिस्टम खत्म हो जाएगा, है ना? क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? ये सबसे बड़ा नुकसान है। दूसरा, ये तो हो गया जर्नल मेरी और तुम्हारी आम भाषा में समझने वाला नुकसान। दूसरा मैं समझाता हूं। दूसरा नुकसान ये है, मान लो भाई देखो इसमें तो आइडियली क्या है, इसमें तो ये है कि जो एक बार जो गवर्नमेंट इलेक्ट होगी, चाहे स्टेट की हो चाहे सेंटर की हो, पांच साल तक वो रहेगी, जो वन नेशन वन इलेक्शन है कॉन्सेप्ट है। लेकिन फॉर अभी जस्ट एक सिचुएशन एज्यूम करो, मान लो सेंटर में फुल मेजोरिटी आ गई बीजेपी की और बीजेपी ने गवर्नमेंट बना दी, लेकिन वही हरियाणा में बीजेपी की फुल मेजोरिटी नहीं आई, बीजेपी की मेजोरिटी से दस सीट कम रह गई, उसने दूसरी पार्टी का सपोर्ट लिया और उसने गवर्नमेंट बना दी। लेकिन दो साल बाद उस दस पार्टी वाली सीट ने अपना सपोर्ट खींच लिया और हरियाणा में सरकार गिर गई। और ये कब हुआ? ये हुआ था दो साल बाद। लेकिन as per one nation one election concept, अब अगले इलेक्शन कब होने हैं? अगले इलेक्शन तो वहीं पांच साल बाद होने हैं, बीच में तीन साल हरियाणा कैसे चलेगा? Are you getting my point? अगर बीच में कोई सरकार गिर, अगर अगर उस बीच में आपने इलेक्शन करवा दिए, मेरी बात सुनो, अगर उस बीच में आपने इलेक्शन करवा दिए तो थोड़े टाइम बाद क्या होगा? वही जो आज भसड़ है वही दोबारा हो जाएगी। पहली बात। आप बोलोगे नहीं नहीं सर, हम क्या करते हैं, जो दूसरे इलेक्शन कराते हैं उसको तीन साल का समय देंगे उस गवर्नमेंट को। तो भाई साहब जो गवर्नमेंट जो जनता की आवाज चुन के आएगी उसको सिर्फ तीन ही साल का समय मिला, दो साल का समय नहीं मिला, ये तो गलत बात है, ऐसा तो नहीं होना चाहिए। हर हर सरकार के आते उसको पांच साल का समय मिलना चाहिए उनको। अगर उनको पांच साल का समय दिया तो पूरा साइकिल बिगड़ रहा है। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? ये कुछ टेक्निकल फॉल्ट है। तो सर क्या वन नेशन वन इलेक्शन का जो आइडिया है ये गलत है? मुझे लगता है गलत तो नहीं है, ये आना तो चाहिए ही, लेकिन थोड़ी सी बेटर फॉर्म में आना चाहिए। आना क्यों चाहिए? कि मेरी कंट्री के बहुत रिसोर्सेज बच रहे हैं, इसलिए आना चाहिए। बेटर फॉर्म में क्या मतलब है? सबसे पहले तो मुझे मेरी देश की इस आबादी को एजुकेट करना होगा, बताना होगा कि इलेक्शंस मतलब क्या, ये वाला इलेक्शन मतलब क्या, ये वाला इलेक्शन मतलब क्या, सबसे पहली चीज ये। दूसरी बात, पांच साल में एक बार इलेक्शन खतरे की घंटी है। इसके बदले ऐसा हो सकता है कि कुछ ढाई साल में इलेक्शन, मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि ढाई साल का टेन्योर कर दो, इलेक्शन पांच साल में ही होंगे, लेकिन बाई चांस कुछ गड़बड़ अगर हो रही है, कहीं पे कुछ लग रहा है, तो ढाई साल बाद दोबारा वहां पे इलेक्शन हो सकते हैं।
मैं इसको कैसे समझाना चाहता हूँ कि जो हरियाणा वाला कॉन्सेप्ट दे रहा था, मान लो कि एक साल तक, एक साल बाद वो सरकार गिर गई तो डेढ़ साल तक वहाँ पे प्रेसिडेंट रूल लगेगा और जब ढाई साल पूरे हो जाएँगे जब दोबारा इलेक्शन हो जाएगा। मतलब अगर ये ढाई साल का कॉन्सेप्ट ना हो तो सीधा पाँच साल बाद ही होगा दोबारा। अब उस टेन्योर को दो दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकता है कि अगर कुछ ऐसी गड़बड़ लगे तो ढाई साल में दोबारा इलेक्शन हो सकते हैं, जो साइकिल है वो पाँच साल की जगह ढाई साल का हो जाए। और मतलब इस टाइप की जितनी बातें हैं, मतलब मेरी बात समझने की कोशिश करो, ये इस डायरेक्शन में हम सोच सकते हैं एंड आगे बढ़ सकते हैं। सर फार्मर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उस पर आपका क्या कहना है? गुरसेवक सिंह जी, पिछली क्लास में फार्मर्स पे ही मैंने बोला था, मैंने वही आज जब जैसे ही अपनी क्लास स्टार्ट हुई मैंने वो उसी पे एक बात भी कही, आपने शायद उतनी ध्यान से सुनी नहीं, जो कहा मन की बात, मैंने कहा मुझे कोई मन की बात नहीं सुननी है, मेरे फार्मर भाई सर्दी में खड़े हैं वहाँ पे, है ना। तो तो भाई सिचुएशन क्या है फार्मर की सिचुएशन, अगर थोड़ा सा अपडेट मैं आपको दे दूँ। होम मिनिस्टर अमित शाह जी ने बोला था भाई साहब आप वहाँ पे मत खड़े रहो, आप दिल्ली में आ जाओ, लेकिन दिल्ली में जंतर मंतर पे नहीं, दिल्ली में बुराड़ी में आ जाओ। बुराड़ी एक ओपन ग्राउंड है, बुराड़ी में एक ओपन ग्राउंड है, वहाँ पे इकट्ठे हो जाओ, वहाँ पे आपकी बात बातचीत करेंगे। वो किसान मान नहीं रहे हैं, किसान कह रहे हैं बुराड़ी तक ओपन जेल की तरह हो जाएगा। अगर हम जंतर मंतर पहुँचते हैं तो भाई साहब वहाँ पे एक वो है ना, मतलब जंतर मंतर पे प्रोटेस्ट करना एक सिंबॉलिक वो है अपने आप ही, समझ रहे हो कि भाई साहब सिंबॉलिक चीज है, जंतर मंतर प्रोटेस्ट हो रहा है, that means कुछ हो रहा है। Are you getting my point? That means कुछ हो रहा है, एक ऑब्जर्व होने वाली आइटम है। बुराड़ी में किसी दिल्ली के एक नॉर्थ ईस्ट दिल्ली के कोने में कहीं पड़े रहेंगे, कोई आवाज सुनेगा नहीं, that is why नहीं। तो जो भी है फार्मर्स कह रहे हैं हम बॉर्डर सील कर देंगे, हम आने जाने नहीं देंगे किसी को। देखो कहाँ तक क्या बात पहुँचती है। बट मेरे किसान भाई लगातार ठंड में खड़े हुए हैं और इस हिसाब से तैयार होके आए हैं कि तीन से चार महीने यहीं पे हम रह सकते हैं, खड़े रह सकते हैं वहाँ पे। इस हिसाब से they have come with their tractors. So let's hope for the best. सरकार उनके बाद जल्दी सुने एंड कुछ बेहतरीन निकले। अगर आपको ना पता तो बता दूँ, एग्रीकल्चर मेरे देश की एम्प्लॉयमेंट का टोटल टोटल एम्प्लॉयमेंट का अप्रोक्सीमेटली 50 टू 55, 55 ज़्यादा हो जाएगा, चलो 52% के आसपास टोटल जितने भी बंदे एम्प्लॉयड हैं हमारी कंट्री में, उसमें आधे से ज़्यादा लोग एग्रीकल्चर फील्ड में एम्प्लॉयड है, एग्रीकल्चर, ठीक है। और एक और बात बताऊँ, आपको ये जान के बहुत ज़्यादा शौक लगेगा, मेरी जीडीपी में आधे बंदे एम्प्लॉयड हैं एग्रीकल्चर में, लेकिन मेरी जीडीपी का सिर्फ 16 से 17 परसेंट ही कंट्रीब्यूशन है एग्रीकल्चर का। इससे क्या समझ में आता है, लोग ज़्यादा एम्प्लॉयड है लेकिन उतना आउटपुट नहीं आ रहा है, उसका रीजन बहुत सारे अलग अलग है। तो मतलब जब इतनी मतलब एक मेजोरिटी ऑफ चंक जब एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व है तो उनकी बातें सुनी जानी चाहिए। किसान की हालत बहुत बुरी रही है, जय जवान जय किसान बोला जरूर जाता है, बट जवान तो है। देखो आर्मी के लिए, आर्म फोर्सेस के लिए चाहे कोई भी सरकार हो पीछे नहीं हटती है, बिकॉज वहां पे सवाल किसी और तरह का, वो बात अलग है। इस वाली सरकार में थोड़ी सी और ज्यादा प्रिविलेजेस दी गई हैं, लेकिन एज सच कोई भी सरकार जवान के साथ अ, मतलब ज्यादा वो नहीं करती, बिकॉज अल्टीमेटली वही इंटरनेशनल बॉर्डर इश्यूज ये सारी बातें हैं। लेकिन किसान की हालत मेरे देश में अच्छी नहीं है, हर दिन सुसाइड होती है किसान, मतलब एक अलग ही लेवल की चीजें हैं जो भी है, ठीक है। आयुष, चलो कोई बात नहीं, करेंगे बात। लो में खराबी कहाँ है? Ved Jaiswal, please refer to my last class, please refer to. जिस बच्चे को यही नहीं पता है कि किसान प्रोटेस्ट क्यों कर रहे हैं, जो मेरी लास्ट क्लास थी फ्राइडे वाली, उसको रेफर करें प्लीज, प्लीज उसको रेफर करें लास्ट वाली क्लास को, ठीक है। You will get to know कि एग्जैक्टली किसान प्रोटेस्ट कर क्यों रहा है, क्या इश्यूज है उसको, किसान बिल में है क्या ऐसा, राइट है। बिल्कुल सही बोला है अग्रिम वर्मा, एकदम सही बोल रहे हो। सारे बच्चे सेशन को लाइक और शेयर करते रहा करो प्लीज। तुझसे नाराज नहीं जिंदगी हैरान हूं। सुनो, लव जिहाद का कॉन्सेप्ट कभी सुना है? ये न्यूज में है और आपके पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताता हूँ। देखो ध्यान से सुनने की कोशिश करो। लव जिहाद, अगर आपने वो वाले सीन सुने हो कि लड़की को मुस्लिम में कन्वर्ट कर दिया, प्यार हो गया तो मुस्लिम में कन्वर्ट हो गया, इस टाइप की चीजें। जब ये चीज अपनी मर्जी से हो तो किसी को कोई दिक्कत नहीं है। जब ये चीज प्लान्ड हो कि भाई साहब मुस्लिम्स को अपनी पॉपुलेशन बढ़ानी है, उस तर, उस माइंड सेट के साथ वो चीजें की जाएं, then it is known as love jihad. और इसको लेके आजकल बहुत ज्यादा चर्चित चीजें चल रही हैं। ऐसा नहीं है कि सब कुछ सही है, बहुत चीजें गलत भी हैं। मतलब जानबूझ के वो रिलीजियस वो फैलाया भी जा रहा है, जानबूझ के इसको उस तरीके से प्रोजेक्ट करा जा रहा है कि हिंदू मुस्लिम डिवाइड हो, वो सब पॉलिटिकल बातें हैं। लेकिन अभी आपके पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट ये है कि यूपी ने ऑर्डिनेंस पास कर दिया है, यूपी गवर्नमेंट ने ऑर्डिनेंस पास कर दिया है। अब सबसे पहली बात तो इस ऑर्डिनेंस को समझ लो, नहीं उससे पहले ये ये क्वेश्चन आ जाएगा कौन सी गवर्नमेंट है जिसने भी लव जिहाद को लेके ये सब चीजें पास। अच्छा, कहीं भी मुस्लिम इस टाइप की नहीं है, मतलब ये वर्ड मुस्लिम नहीं है, वो मतलब एक्ट जो बनेगा वो prohibition of unlawful conversion of religion, मतलब एज सच मुस्लिम्स को वो नहीं करा गया है, ठीक है वो, लेकिन सबको पता है क्यों करा जा रही है। मैं ये नहीं कह रहा कि देखो एक बात को समझना, चीजें कभी भी ब्लैक एंड व्हाइट नहीं होती है, ना ही जो ये बोल रहे हैं कि ये वाली चीज सिर्फ लव जिहाद है वो ठीक है, ना ही जो उल्टा बोल रहा है कि नहीं है ठीक वो ठीक है, कोई भी ठीक नहीं है, बीच में शेडी रीजन है, दोनों तरफ से कुछ कुछ घटनाएँ सही हैं, तभी ये सब हो रहा है। चलो जो भी है, जिस भी तरीके से हमारे पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि यूपी ने ऑर्डिनेंस पास कर दिया है, तो यूपी ने ऑर्डिनेंस पास कर दिया है तो भाई साहब ये समझ लो ऑर्डिनेंस होता क्या है। जैसे हमारे देश में कानून कैसे बनते हैं, अगर देश के लिए कानून बनना है तो कौन बनाएगा, बनाएगी पार्लियामेंट। पार्लियामेंट में एक बिल रखा जाएगा, उस बिल को पास करेंगे एंड अल्टीमेटली प्रेसिडेंट साइन करेंगे एंड वो एक लॉ बन जाएगा, है ना। तो अब क्या करें सोलो पायलट मैन, क्या करें भाई, स्पैम मत करा करो, कोई फायदा नहीं है। हाँ जी, पार्लियामेंट बनाती है, लेकिन कोई बात नहीं, पुष्कर बात आ जाओ आ जाओ। हाँ, UP is the first state, लेकिन बाई चांस मैं अभी अभी मैं सेंटर के हिसाब से समझा रहा हूँ, स्टेट में बताता हूँ। लेकिन बाई चांस मान लो कि अभी के टाइम पे जो पार्लियामेंट है उसका सेशन नहीं चल रहा है, भाई सेशन चलते हैं ना ऐसे तो, लेकिन एकदम अर्जेंसी आ गई कि कोई लॉ बनाना है, तो उसके लिए क्या होगा, उसके लिए क्या प्रोसीजर, प्रोसीजर ये है, जब भी कोई ऐसी सिचुएशन आई तो भाई साहब एक ऑर्डिनेंस पास करता है प्रेसिडेंट, ये मैं सेंटर केस में बता रहा हूँ, प्रेसिडेंट एक ऑर्डिनेंस पास करता है, तो उस और वो उस ऑर्डिनेंस की वैल्यू छह महीने तक होती है, और जैसे ही दोबारा पार्लियामेंट सत्र में आएगा, सेशन में आएगा, उसको पास कर देगा, नहीं पास कर पाया तो वो खत्म हो जाएगा लो। लेकिन छह महीने तक तो वैलिड रह ही सकता है मैक्सिमम, मतलब मैक्सिमम लिमिट छह महीने तक वैलिड रह सकता है वो, ठीक है। अब यही सेम चीज स्टेट में की जा सकती है गवर्नर के द्वारा। आज के टाइम पे यूपी गवर्नर कौन, आनंदी बेन पटेल, ठीक है जी, उन्होंने पास कर दिया, मतलब ठीक है, गवर्नर का नाम होता है, पीछे कर कोई और बंदा ही रहा होता है। Same with centre, same with state. यहाँ पे योगी आदित्यनाथ जी ने किया, वहां पे मोदी जी के कहने पे चीजें होती, ठीक है। तो this is concept of ordinance की इमरजेंसी सिचुएशन में you can pass लो। अभी ये वाला पास हुआ, इससे पहले ये जो फार्मर बिल था ये भी ऑर्डिनेंस था, इससे पहले वो जो क्या नाम है ट्रिपल तलाक था वो भी ऑर्डिनेंस था, ट्रिपल तलाक वाले सीन भी ऑर्डिनेंस थे।
ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड दो अलग अलग चीजें हैं भाई। भाई साहब जो ऑर्डिनेंस में सर्विसेज करते हैं वो ये वाला ऑर्डिनेंस नहीं है, दैट इज डिफेंस इक्विपमेंट्स की मैन्युफैक्चरिंग वाला ऑर्डिनेंस। आर्यन वर्मा, ये मैं आपको समझाऊँगा जहाँ पे आता है कॉन्सेप्ट लिस्ट का, कुछ ऐसे मुद्दे जो कि स्टेट गवर्नमेंट के हाथ में होते हैं, कुछ ऐसे मुद्दे जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में होते हैं। जिन मुद्दों पे कंप्लीटली स्टेट रूल बना सकती है, उसमें जो अगर सेंटर ने कोई रूल बनाया है तो एक्सेप्ट सम केसेस स्टेट उसको स्टेट अब रिजेक्ट कर सकती है। जिसमें सेंटर के पास पावर है उसमें तो ऑब्वियसली सेंटर ही बनाएगी। जो कंकरेंट लिस्ट हो जिसमें स्टेट सेंटर दोनों के पास पावर होती है, उसमें अगर दोनों लोग लॉ बनाए तो जो सेंटर चाहता है वो माना जाएगा। तो ये आपको पॉलिटी में समझा दूँगा मैं। Victor Charlie, it's not that easy बच्चे। अगर यही सब मॉडल सक्सेसफुल होता तो हमें मंडीज की जरूरत नहीं पड़ती। नहीं बेच पाता है बाबू, नहीं बेच पाता है। और हम अपने देश में सिर्फ इतना नहीं उगाते हैं कि आम जनता खरीदे, हम अपने देश में इतना उगाते हैं कि बाहर भी एक्सपोर्ट करें। उसी, उसी आलू से आपके घर में सब्जी बनती है, उसी आलू से चिप्स भी बनती है। सो इट्स नॉट दैट कि सिर्फ आप एक फसल को आम लोगों तक बेचेंगे, नहीं, नहीं होगा। तुझसे नाराज नहीं। प्रगति, अभी अभी मोदी जी ने एक मीटिंग चेयर करी प्रगति की, तो सिर्फ आपको ये जानना जरूरी है व्हाट एग्जैक्टली इज प्रगति। प्रगति की full form is proactive governance and timely implementation. इतना जान लो, जिंदगी क्या बोलेंगे, जिंदगी के मजे आ जाएँगे। क्वेश्चन यहीं से आएगा, अगर आएगा तो इतना ही आएगा, इससे ज्यादा कुछ नहीं आएगा। प्रगति किस चीज से रिलेटेड है ये सब और फुल फॉर्म। इंडिया वियतनाम के डिफेंस मिनिस्टर्स ने डिस्कशन होल्ड की, बोला जी भाई साहब हम दोनों मिलकर कोऑपरेट करेंगे, यूनाइटेड नेशन के जो पीस कीपिंग मिशंस हैं उनमें बढ़िया तरीके से रोल अदा करेंगे, फलाना ढिमकाना। आपके लिए इंपॉर्टेंट कि इंडिया के डिफेंस मिनिस्टर कौन है और इंडिया वियतनाम के रिलेशंस क्या है। तो इंडिया के डिफेंस मिनिस्टर पहले लिख दो। सेशन को बच्चे लाइक और शेयर करते रहा करो, तभी तो बात बनेगी। एयरफोर्स रैली के लिए कुछ शुरू किया जाए क्या? तुझसे नाराज नहीं, बताओ।
यूजर त्यागी, अरे संचित बहुत बहुत बधाई आपको, बहुत बहुत बधाइयाँ। अंकित यादव की बात सुन लो, अंकित यादव ने बोला सर दिल्ली पुलिस के एग्जाम में वो आ गया फाइन, मैंने बोला था फाइनेंस कमीशन वाला आना ही आना है, कहीं ना कहीं जरूर आएगा। Current affair की यही तो बात है भाई। बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन बेहतरीन, वेरी गुड। हाँ जी, तो जी इंडिया वियतनाम के रिलेशन देखो, सबसे पहली बात तो जब भी वियतनाम की बात आए तो आपके दिमाग में आना चाहिए South East Asia. South East Asia की जब भी बात आए आपके दिमाग में आना चाहिए ASEAN countries. ASEAN stands for Association for South East Asian Nation. Total 10 country जिन्होंने मिलकर एक ग्रुपिंग में रखी आसियान, उसमें से एक कंट्रीज वियतनाम, ठीक है। आसियान के साथ अभी बहुत सारी चीजें चल रही हैं, जैसे कि अभी भी कौन सा आरसीईपी, अगर आपको याद हो तो आरसीईपी वो सब आसियान का तो इनिशिएटिव था जो हमने एक्सेप्ट नहीं करा और सारी बातें। आसियान देखो जब स-, इसमें सारी कंट्रीज आ गई ना, सिंगापुर, फिलीपींस, इंडोनेशिया, मलेशिया, अ, अपना वियतनाम, कंबोडिया, ठीक है, ब्रुनेई, ये सारी कंट्रीज आ गई। तो ये आप इन्होंने मिलकर ही एक अपने ग्रुपिंग बना रखी है, छोटी छोटी कंट्रीज मिलकर पूरा एक मतलब मेजर ब्लॉक बन गया है। आज के टाइम में बहुत कुछ है यहाँ पे। 2018 में इन सब के रिप्रेजेंटेटिव हमारे चीफ गेस्ट भी थे, ठीक है। चलो जो भी है बात ये है। और तो मतलब उस एरिया में थोड़ा सा घूम फिर लिया करो। आज तो घूमने फिरने का ज़्यादा टाइम है नहीं, वरना घुमा देता। सर आपको यूट्यूब चैनल स्टार्ट करना चाहिए। शुभम कुमार क्या चाहते हो? इसका पीडीएफ अवेलेबल मेरे टेलीग्राम चैनल पे हो जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वरना आप, अ, सर्च कर लेना Learn with Sumit, वहां भी मिल जाएगा। Learn with Sumit के नाम से टेलीग्राम चैनल है, वहां पे जाके जुड़ जाओ। लगभग साढ़े आठ हजार बंदे जुड़े हुए हैं, आप जाके वहां पे जुड़ जाओ और वहां पे आपको रोज इसकी पीडीएफ मिलेगी। और आने वाले टाइम में जो मेरी जीएससी क्लासेस आने वाली है उन सब की पीडीएफ भी आपको वहीं पे मिलेगी। Looking the current situation, who should be next PM of India? Should would का नहीं पता सिद्धांत, बट मोदी जी ही रहेंगे जब तक वो हैं, जब तक वो रहेंगे, ठीक है। हाँ जी, हाँ तो हाँ एक, एक और इसमें इंपॉर्टेंट फैक्ट है, CDS के ऊपर भी आ रही है सूरज मिश्रा। एफकैट देखो अब मेरा फोकस, अ, पूरा सारा अब हर फील्ड में, अ, घुसना है। अ, CDS, एफकैट, NDA इन सब पे फोकस करूंगा। एफकैट के लिए भी वीडियोस बना रहा हूँ, सारी चीजें मैं करूंगा, टेंशन मत लो जरा, ठीक है।
हाँ जी, तो इंडिया वियतनाम के बारे में एक अच्छा पॉइंट ये है कि दोनों ही, जो मैंने आपको थोड़े टाइम पहले बताया भी था, मेरे हिसाब से तीन चार महीने पहले, कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में नॉन परमानेंट मेंबर्स, देखो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में टोटल पंद्रह मेंबर होते हैं, पंद्रह में से पांच है परमानेंट जिनको हम पी फाइव कंट्रीज बोलते हैं। पी फाइव कंट्रीज के नाम लिख दो, और दस होते हैं नॉन परमानेंट, वो दो दो साल के लिए अपना रोल अदा करते हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में। तो दो हज़ार इक्कीस में इंडिया वो रोल अदा करने वाला है, उनके साथ साथ वियतनाम भी है। So that is how India Vietnam थोड़े से काइंड ऑफ इंपॉर्टेंट बन गया। ठीक है जी। विक्टर चार्ली प्लीज अभी के लिए फोकस और focus on your SSB, बाकी सब चीजें बाद में है, पहले SSB निकालो, उसके बाद कुछ भी सोचना है वो सोचना, अभी सिर्फ और सिर्फ SSB निकालो और कुछ मत करो। गोलू बेटा मस्ती नहीं। Very good, USA, Russia, China, UK, France is the right answer. बेहतरीन बेहतरीन। जर्मनी नहीं है सिद्धांत, बिल्कुल गलत आंसर है। राकेश कुमार नहीं, नहीं शेयर कर सकता बच्चे में। द हिंदू की पीडीएफ मैं शेयर नहीं कर सकता, द रीजन बीइंग हिंदू ने प्रॉपर इसका वो चला रखा है और जो चैनल पहले शेयर करा करते थे बड़े बड़े चैनल तो सारे डिलीट हो भी गए हैं इनफैक्ट। ठीक है, I can't do that. Government of India launches India climate change knowledge portal. देखो क्लाइमेट चेंज ना बहुत ज्यादा न्यूज में आ रहा है, थोड़ा सा फोकस करके रखो, क्या है ये क्लाइमेट चेंज, नाम से आपको समझ में आ रहा है क्लाइमेट चेंज क्या हो रहा है। क्लाइमेट चेंज हो रही है, बर्फ पिघल रही है, सी का लेवल इंक्रीज हो रहा है बिकॉज टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, ओवरऑल पूरे वर्ल्ड में क्लाइमेट सिस्टम डिस्टर्ब है, मतलब सारी बातें ही आपको पता है। दो हज़ार पंद्रह में एक पेरिस एग्रीमेंट साइन हुआ था जिसमें हमने बहुत सारी कस्में वादे खाई थी, हमने हमने नहीं पूरे वर्ल्ड ने बहुत सारी कस्में वादे खाई थी। नहीं आ रहे वेदांश वहां तो। सर आप अनुभव बच्चे जैसे लगते हो। हाँ जी थैंक यू. यस प्र, यस प्रथमादेश कामले, ठीक है जी। कल के मैच में प्रपोज करके स्टूडेंट वीजा को परमानेंट रेजिडेंट वीजा बनवा लिया लोंडे ने। अंकित यादव, उनका तो फ्यूचर इतना ब्राइट है, वो अपना खुद का यूट्यूब चैनल खोल लेंगे ना, बहुत आगे तक जाएंगे वो। ठीक है, अगर दिमाग लगा ले इतना तो, या उनका उस चीज में इंटरेस्ट हो तो। मैं सोच रहा हूँ सही है यार, एक इंसिडेंट से कितने वायरल हो गए। हाँ जी हाँ जी कामले साहब, हाँ जी।
चलो जी ये हो गया। हाँ तो है क्या, तो जब वो पेरिस एग्रीमेंट साइन करा था हमने बोला था जब 2100 ईयर आएगा, 2100 ईयर आएगा, तब तक सिर्फ हम 2 डिग्री सेल्सियस बढ़ने देंगे। कहाँ से 2 degree Celsius? Pre industrial time से, जब इंडस्ट्रियलाइजेशन आया था उस टाइम पे जो एवरेज टेम्परेचर होता था उससे सिर्फ हम 2 डिग्री ही ज़्यादा बढ़ने देंगे, ये हमने टारगेट लिया। उसके बाद हमने कहा नहीं नहीं 2 डिग्री का टारगेट तो ज़्यादा ले लिया है, 1.5 डिग्री तक। मेरी बात समझ रहे हो? We are releasing carbon dioxide via fuels and all this thing, कितना कुछ हो रहा है। ओवरऑल धरती का टेम्परेचर बढ़ रहा है, धरती का टेम्परेचर बढ़ेगा, धरती मतलब अर्थ का टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये बहुत बड़ा इशू है। टेम्परेचर बढ़ेगा, आइस मेल्ट होगी, सी का लेवल इंक्रीज होगा, आइलैंड्स डूबेंगे और पता नहीं क्या क्या हो जाएगा। आपने मूवी देखी होगी 2012 जो आई थी, मूवी आई थी, वैसे सब सिचुएशन हो सकती है जैसे जैसे अर्थ का टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है। तो हमने प्लेज किया था भाई हम इसको ज़्यादा नहीं बढ़ने देंगे, 2 डिग्री सेल्सियस ही बढ़ने देंगे प्री इंडस्ट्रियल टाइम से, लेकिन वो हम नहीं कर पा रहे हैं। मतलब क्या नाम है, चलो वो तो इंडिया तो उसकी तरफ फिर ही बढ़ रहा है। फिर हमने बोला नहीं नहीं अगर 2 डिग्री सेल्सियस भी करते हैं तब भी बहुत ज़्यादा नुकसान है, इसको हम कोशिश करते हैं 1.5 डिग्री पर लाने का। चलो जो भी है इंडिया काम कर रहा है, जो जो हमने कस्मी वादे खाए थे जैसे कि 40% ऑफ द व्हीकल्स जो होंगे 2030 तक इलेक्ट्रिक हो जाएंगे, अ, हम क्या नाम है सोलर एनर्जी का बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे जो हम कर रहे हैं। इंडिया इज डूइंग गुड, ठीक है। तो जैसे ना कल से नहीं पढ़ने बट जल्दी हो रही है, स्टार्ट हो रही है, कर रहा हूं मैं। चलो अब कुछ क्वेश्चन दे दें, क्वेश्चन देते हैं। बनाऊंगा भार्गव, बनाऊंगा बनाऊंगा। NDA के लिए जीएस यूट्यूब पे पढ़ाऊंगा शुभम। आ, कर रहा हूँ सुगंध कुमार, कहीं बिजी था, आज करता हूँ मैं। क्वेश्चन देते हैं, बाकी कल करेंगे चीजें। जो इंडिया का, इन, इंडिया कह रहा हूँ, चाइना का जो सी पैक चल रहा है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, ये सी पैक चल रहा है, इससे हमें इशू है because ये पीओके से गुजरता है। चलो जो भी है, लेकिन फाइनली कौन से पोर्ट को जाके छूता है, पाकिस्तान के कौन से पोर्ट पे जाके फाइनली मिलता है ये? फटाफट फटाफट। Which of the following country Noor is the first military satellite? किस कंट्री की पहले सैटेलाइट, मिलिट्री सैटेलाइट का नाम नूर है? इसरो का वीनस मिशन कब लॉन्च करने का प्लान है? हम वीनस पे अपना यान कब भेजेंगे, कब का प्लान अपना? फटाफट फटाफट फटाफट। आदर्श टाइमिंग चेंज नहीं कर पाऊंगा, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड बच्चे, I won't be able to do, मजबूरियां हैं मेरी कुछ तो, वही ना, कुछ तो मजबूरियां रही होंगी, यूं ही कोई इतना बेवफा नहीं होता, राइट।
नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट कब स्टार्ट हुई थी? नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट कब स्टार्ट हुई थी? बंगो सागर एक बायलेटरल एक्सरसाइज है इंडिया एंड किस कौन सी कंट्री के बीच में। अगर नाम को ढंग से पढ़ लोगे तब भी आंसर कर दोगे। तुझसे नाराज नहीं। चलो जी, तो आज की क्लास को यहीं खत्म करते हैं। इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको कल वाली क्लास में सुबह देने हैं। होमवर्क आपको इसको पता है, बढ़िया, नहीं पता गूगल करना, सुबह मुझे आंसर बताना, ठीक है। तो अभी के लिए क्लास खत्म करें, ठीक है जी। चलो जी, बेहतरीन। राकेश, डू नॉट स्पैम, मैं आपको बता चुका हूं द हिंदू की पीडीएफ मैं प्रोवाइड नहीं करूंगा, किसी और टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल रही है, आप जरूर सर्च कीजिए। चलो जी, अभी के लिए आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं फिर आपको सेम टाइम सेम जगह, ठीक है जी। चलो जी, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय Bharat, take care, be safe.